आलोक मिश्रा जी।
राधे।
महाराज जी, चरण स्पर्श। महाराज जी, मन में आने वाले गलत विचारों, जिन्हें मैं स्वयं जानता हूँ कि ये गलत हैं, उन्हें कैसे रोकूं?
नाम जप से। नाम जप के द्वारा हमें ऐसा बल प्राप्त होता है जिससे हम उसके दृष्टा बनते हैं। जब तक आप मन में तदात्म रहेंगे तब तक आप मन को सुधार नहीं सकते। तदात्म माने जैसे अपने लोग कहते हैं आज ये खाया जाए, आज ये देखा जाए, आज ये सुना जाए, आज ये भोगा जाए। तो आपकी चीज़ नहीं थी वो बात, वो थी मन की। पर आप इतने तदात्म हो गए कि अपनी बात मान ली कि अब आज तो हम यही खाएँगे क्योंकि हमारी इच्छा है, तो आप फंस गए मन में। अगर आप दृष्टा बन के देखेंगे कि मन ये चीज़ मांग रहा है, मन ये बात फेंक रहा है, तो अगर गलत है तो आप उसको ना कर दीजिए। अब जब ना करेंगे तो आपको जलाएगा, परेशान करेगा। उस समय नाम राधा वल्लभ श्री, राधा वल्लभ, उसकी सुनना ही नहीं, वो सैकड़ों बार आपको परेशान करेगा, बस वो डिलीट हो जाएगा, वो नष्ट हो जाएगा। यदि आपने उसके कथनानुसार सपोर्ट नहीं किया और नहीं आपने नहीं नहीं बार बार और राधा वल्लभ श्री, वो डिलीट हो जाएगा, शांत हो जाएगा। ऐसे ही वो कई वर्ष जब साधना करेंगे तो बार बार फेंकता रहेगा, क्योंकि बहुत जन्मों का जमा है, जो जमा है वही फेंकता है और नई चीज नहीं फेंकता। जो पूर्व जन्म में जन्मा है ना, लोक लोकांतर में हमारा जन्म होता रहा, भटकते रहे, तो सब हमारे मन रूपी चिप में जमा है। अब जब हम भजन में बैठते हैं तो भजन उसको डिलीट करता है, मन को खाली करता है, निर्मल करता है। तो जहाँ वो डिलीट तो सामने आना शुरू होता है, तो हम लोग घबरा जाते हैं, कितनी गंदी बातें हैं, कितना वो प्रेरणा भी लगेगी, वो ऐसा भी लगेगा कि ये पूर्व में किया है, ये ऐसा भी लगेगा आगे मैं करूं, वो सब पुरानी बातें हैं उसमें, उसको डिलीट होने दो। ना बुरा मानो ना अच्छा मानो, बस शांत रहो। राधा वल्लभ श्री, राधा वल्लभ श्री, राधा, वो हटता चला जाएगा। सैकड़ों बार वही बात आएगी, पर वो नई बात आ रही, जो पुरानी जमा है ना, जैसे एक मैसेज किसी ने एक लाख बार किया तो लाख बार वो आता रहेगा ना, तो ऐसे ही वो आता रहता है, बहुत जन्मों का है। तो इसलिए शांत होकर जो भजन करता रहता है, धीरे धीरे उसका मन निर्मल हो जाता है और निर्मल मन में भगवान की झांकी आ जाती है, काम बन गया। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। तो वैसे ही आपको लगेगा कि मन शांत है, लेकिन जहां भजन करना शुरू करोगे वहां वो ज्यादा गड़बड़ी फेंकेगा, क्योंकि अब भजन उसे डिलीट कर रहा है। इस बात को हृदय में बैठा लोगे तो अच्छा लगने लगेगा, ये सब गंदगी जा रही है और भजन हमारे अंदर बैठ रहा है। धीरे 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 हृदय आनंदित होने लगेगा। जहाँ निर्मलता आने लगी तो आ, जब तक पाप रहते तब तक जलन बहुत होती है, इसीलिए लोग भजन छोड़ देते हैं। नाम जब छोड़ देंगे और सब दान पुण्य और जाना आना सब हो, लेकिन नाम जब वही कर सकता है जो कृपा पात्र जन है। जहाँ नाम जब शुरू किए तो आग शुरू हो जाएगी मन में लगना, क्योंकि उसकी वासनाएं नष्ट होंगी ना, तो मन फिर चैन नहीं लेने देता उपासक को। तभी तो आप देखो ना, गृहस्थी में रह करके थोड़ा संयम भले बर्दाश्त हो जाए, अगर विरक्त होकर के फिसल गए तो बहुत ही बुरा होता है, क्योंकि जैसे दुश्मन के ऊपर चढ़े रहो और वो अगर ऊपर आ गया तो अब आपको अपने ऊपर नहीं आने देगा अगर वो बलवान है तो मन बहुत बलवान है। जहाँ साधक इसके ऊपर चढ़ा और इसको मारना शुरू किया नाम से, अब वो अवसर खोजता है कि एक बार इसके ऊपर हमारा शासन हो जाए तो दिखाता है, दृश्य दिखाता है, भोग दिखाता है, यही उसका बल है। अगर उपासक ना ना ना, धर्मयुक्त है तो हाँ, अधर्म है तो ना। धर्म क्या है, अधर्म क्या है, शास्त्र जिसे कहता है करो, वो धर्म है, और जिसे कहता है ना करो, वही अधर्म है। मन ठीक हो जाएगा। पर नाम जप अगर छूटा तो कोई अकल काम नहीं करेगी। नाम जप चलना चाहिए, समझ रहे ना?